Rich mindset and financial goal achievement की इस जर्नी में मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, हमने एक कंप्लीट सीरीज़ बनाई है जिस सीरीज़ में हमने रिचनेस के सीक्रेट्स, रिचनेस का सिस्टम, वो किस तरह से काम करते हैं, कैसे पैसे को इन्वेस्ट करते हैं, इसके बारे में कई सारे टॉपिक्स पर हमने डिस्कशन किया है। आज हम बात करेंगे financial freedom को हासिल करने के लिए आपको क्या करना है। फ्रेंड्स, ध्यान रखिए, आपको वो नहीं मिलता जो आप चाहते हैं, आपको लाइफ में वो मिलता है जो आप डिज़र्व करते हैं। Financial freedom का जो ट्रैक आज मैं आपको बताने वाला हूं, इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। ये एक रोड मैप की तरह है जिसमें तीन डिफरेंट डिफरेंट लेन हैं। सबसे पहली लेन वॉक लेन है, सेकंड जो लेन है वो स्पीड लिमिट लेन है और जो थर्ड लेन है वो फास्ट ट्रैक लेन है। The third, stay poor until you become really rich. हम में से बहुत सारे लोग जो स्पीड लिमिट ट्रैक में होते हैं उनकी एक बहुत बड़ी मिस्टेक होती है। वो ऐसी चीज़ों पर इन्वेस्ट करते हैं जिनकी वर्तमान में उनको ज़रूरत नहीं है, या ऐसी चीज़ों पर इन्वेस्ट करते हैं जिसका प्रयोग केवल शो ऑफ के लिए करते हैं, उससे मिलने वाला रिटर्न ज़ीरो होता है, बल्कि हर महीने कुछ ना कुछ अमाउंट उसके लिए खर्च करना पड़ता है। जैसे आपने ईएमआई पर वो गैजेट्स खरीद लिए जिनका आपको यूज़ नहीं है, ईएमआई पर शो ऑफ के लिए आपने लाइफस्टाइल पर खर्च कर दिया, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स पर खर्च कर दिया, आपने पर्सनल यूज़ के लिए कार बाइंग पर खर्च कर दिया, और बदले में आप उस पैसे के लिए, उस पैसे की भरपाई के लिए निरंतर काम करते हैं और आपके माइंड पर एक बर्डन रहता है कि मुझे इतनी ईएमआई पे करनी है। इन सभी लोन्स को एक तरह से बैड लोन कहते हैं। हर वो लोन जिसमें इंटरेस्ट भरने के साथ साथ आपकी एसेट्स की वैल्यू भी डेप्रिशिएट होती है, ऐसी चीज़ों को कभी ना खरीदें। और जब आप रियल में rich बन जाएं और उन चीज़ों को बिना ईएमआई और बिना लोन या बिना डेट के खरीद सकें, तभी आप एक रियल rich पर्सन बनेंगे और तभी आपको ज़रूरत होगी उन चीज़ों को खरीदने की। And the fourth, always be boss of your money, not a servant of your money. हम में से बहुत सारे लोग पैसे के लिए काम करते हैं, लेकिन पैसे के लिए काम करने के लिए वो एक सर्वेंट की तरह काम करते हैं, हमेशा पैसे के गुलाम के रूप में काम करते हैं। और वो इसलिए होता है क्योंकि आपके ऊपर बहुत सारे बर्डन होते हैं, बहुत सारी लाइबिलिटीज़ होती हैं। इसीलिए आप ऐसा प्रयास करें जिसमें आप अपनी लाइबिलिटीज़ को कम कर सकें और एसेट क्रिएशन ज़्यादा कर सकें, ताकि आप अपने पैसे के लिए अपनी इच्छा अनुसार एज ए बॉस काम करें। That means earned money को इस तरह से इन्वेस्ट करें कि आप एसेट क्रिएशन पर ध्यान दें और वो एसेट्स और वो पैसा आपके लिए पैसा कमाए। मतलब let your money work for you, then you will become like a boss. And the fifth, track your money and stop leakage. आप अपनी money को कंट्रोल करें, आप अपनी money को प्रॉपर ट्रैक करें। ट्रैक करने का मतलब है आपके कौन-कौन से एक्सपेंसेस हैं जो आपको करने हैं, टोटल इनकम में से कितना परसेंट आप सेव करते हैं और बची हुई इनकम को आप कैसे स्पेंड करते हैं, कैसे खर्च करते हैं, इसको ट्रैक करना बहुत ज़रूरी है। और इसमें आप एक रजिस्टर या एक डायरी मेंटेन करें या एक्सेल फाइल मेंटेन करें और अपने सभी खर्चे, छोटे से छोटे और बड़े से बड़े खर्चे को ज़रूर नोट करें। साथ ही साथ अपनी money की लीकेज को बचाएं। कई बार हमें वैल्यू से ज़्यादा कॉस्ट पे करनी पड़ जाती है। फॉर एग्जाम्पल, आपके क्रेडिट कार्ड का जो बिल है वो लेट हो गया तो आपको लेट पेमेंट देनी पड़ी है। आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल है, आपकी ईएमआई है, उस पर लेट चार्जेस, फाइन, इंटरेस्ट, ये सारे आपको पे करने पड़ रहे हैं। तो ये भी एक तरह का लीकेज है। इन सभी लीकेज को आप रोकें, हमेशा अपनी हर एक पेमेंट को ट्रैक करें और कब कब कौन सी पेमेंट करनी है इसका ज़रूर एक ब्यौरा बनाएं ताकि आपको कभी भी ये चार्जेस ना पे करने पड़े और आपकी money का लीकेज रुक जाए। And the sixth, that is more you learn more you earn. हमेशा अपने आप को अपग्रेड करने के लिए फाइनेंस से रिलेटेड, बैंकिंग से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड, डेवलपमेंट से रिलेटेड, पर्सनैलिटी इंप्रूवमेंट से रिलेटेड, मोटिवेशन से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस आप देख सकते हैं, आप मोटिवेशनल बुक्स पढ़ सकते हैं, आप मेंटोर्स की सहायता से भी अपने फाइनेंशियल गोल्स को अचीव करने के लिए अपना रोड मैप बना सकते हैं। तो हमेशा आप ध्यान रखिए, जितना ज़्यादा आप लर्निंग करेंगे उतनी ज़्यादा आपको होने वाली Earning में फ़ायदा होगा। इसीलिए always try to learn something new every day in your life. And the seventh, don't chase money, attract money. जितने भी लोग अपने financial freedom को अचीव कर चुके हैं वो लोग कभी भी पैसे का पीछा नहीं करते, वो पैसे को अट्रैक्ट करते हैं, वो अपनी कैपेबिलिटी को इंक्रीज़ करते हैं ताकि पैसा उनके पास खुद चलकर आए। मतलब वो अपनी योग्यता में, अपनी काबिलियत में, अपनी गुणवत्ता में, अपने प्रोडक्ट में, अपनी सर्विसेज में हमेशा इजाफा करते हैं, जिसकी वजह से वो लोग कभी भी पैसे को चेज़ नहीं करते, वो पैसे को हमेशा अट्रैक्ट करते हैं। इसके लिए ज़रूरी है अपनी एबिलिटी को निरंतर बढ़ाने की। Friends, rich mindset and financial freedom को अचीव करने से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप वो प्रश्न मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। ये वीडियो आपके फ्रेंड्स के लिए बहुत वैल्यूएबल हो सकता है, इसीलिए फेसबुक, व्हाट्सएप, सोशल मीडिया के माध्यम से इसको ज़रूर शेयर करें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।